माँ वैष्णों देवी के भक्तों के लिए बड़ी खुशखबरी, भक्तों को आने वाले दिनों में नहीं चढ़नी होगी माँ वैष्णों देवी की चढ़ाई। भक्तों की सुविधा के लिए बनाई जा रही Escalater. हमारे साथ जानिए पूरी खबर और समझिए आने वाले दिनों में कैसे होंगे माँ वैष्णों देवी तक पहुंचने वाले रास्तों का कायाकल्प। अक्सर लोग माँ वैष्णों देवी के मंदिर जाने से पहले ही ये सोचकर परेशान रहते हैं कि इतनी ऊंची चढ़ाई कैसे चढ़ी जाएगी। बस इसलिए लोग, जिन लोगों के पैरों में कोई दिक्कत होती है वो माँ वैष्णों देवी के मंदिर में जाने का प्लान कैंसिल कर देते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि आने वाले समय में भारत सरकार एक ऐसा प्लान धरातल पर उतारने जा रही जो माँ के भक्तों को पलक झपकते ही माँ वैष्णों देवी के मंदिर पहुंचा देगा, यानी सीढ़ियों पर थकान का झंझट खत्म। बस आज हम आपको इसी खबर के बारे में क्रमवार बताने जा रहे हैं, जिसे सुनकर समझकर आप भी गदगद हो जाएंगे। दरअसल मिली जानकारी के अनुसार मां वैष्णो देवी भवन परिसर में जल्द ही श्रद्धालुओं को कठिन चढ़ाई से मुक्ति मिलने वाली है। यानी आने वाले दिनों में श्रद्धालुओं को भवन परिसर में खड़ी सीढ़ियों का इस्तेमाल नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि श्री माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड श्रद्धालुओं की सुविधा के लिए मां वैष्णो देवी भवन परिसर के गौरी भवन क्षेत्र में Escalater लगाने का प्रयास बीते कई समय से चल रहा है। इन सीढ़ियों के लग जाने के बाद भवन परिसर से गौरी भवन क्षेत्र या फिर पारंपरिक मार्ग आने जाने को लेकर श्रद्धालुओं को करीब 425 सीढ़ियां अब नहीं चढ़नी पड़ेंगी। यानी आने वाले समय में श्रद्धालुओं को इस कठिन चढ़ाई से राहत मिलनी तय है। विदित है कि मां वैष्णो देवी भवन परिसर के गौरी भवन क्षेत्र में श्रद्धालुओं के रहने को लेकर श्राइन बोर्ड द्वारा गौरी भवन, वैष्णवी भवन के साथ ही बारह हट का निर्माण किया जा चुका है, जिसमें चार बेड तथा छह बेडेड के कमरे उपलब्ध कराने की बात कही जा रही है। इसी के साथ गौरी भवन तथा वैष्णवी भवन में तीस के करीब श्रद्धालुओं के लिए कमरे हैं, जहां पर अक्सर श्रद्धालु मां वैष्णो देवी की यात्रा के दौरान रुका करते हैं। मिली जानकारी के अनुसार पारंपरिक मार्ग से भवन जाने वाले श्रद्धालु हों या फिर हेलीकॉप्टर सेवा का इस्तेमाल कर भवन पहुंचने वाले श्रद्धालु, इन सभी को भवन परिसर के मार्केट तक पहुंचने को लेकर न चाहते हुए भी चार सौ पच्चीस सीढ़ियों का इस्तेमाल आने जाने को लेकर करना ही पड़ता है। इसलिए भी माता रानी के दर्शन के लिए आने वाले श्रद्धालुओं को परेशानी झेलनी पड़ती है। तो वहीं अब श्रद्धालुओं को सुविधा प्रदान करने को लेकर श्री माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड द्वारा अत्याधुनिक Escalater दिए जाने की स्वचालित सीढ़ियां लगाने के लेकर योजना को अंतिम रूप दिया जा रहा है, जिसको लेकर टेंडरिंग प्रक्रिया भी शुरू हो गई है। अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा तो श्रद्धालुओं को एक साल के भीतर ये आधुनिक सुविधा मां वैष्णो देवी भवन पर उपलब्ध कराने की बात जिम्मेदारों द्वारा कही गई है। इस पूरी योजना पर माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड साठ करोड़ से अस्सी करोड़ तक की राशि खर्च करने की बात कह रहे हैं। बहुत जल्द ये परियोजना शुरू होने जा रही है, जिसके लिए पूरी योजना मैप पर तैयार कर ली गई है। फिलहाल आप हमारी इस खबर को लेकर क्या कहना चाहते हैं, आप अपनी राय हमारे साथ कमेंट बॉक्स में लिखकर साझा कर सकते हैं। तो वहीं अगर बात करें इस माँ वैष्णो देवी के मंदिर के इतिहास के बारे में, तो बहुत पहले माता रानी के एक अनन्य भक्त थे जिनका नाम श्रीधर था। एक बार श्रीधर और उनकी पत्नी ने माता के नाम पर भंडारे का आयोजन किया, जिसके बाद उन्होंने देखा कि वैष्णो देवी के रूप में एक छोटी सी कन्या उनकी कुटिया में पधारी, जिस कन्या ने उनके साथ भंडारा तैयार किया। इसी भंडारे में भैरवनाथ भी पहुंच गए।
और उन्होंने मांस खाने की इच्छा व्यक्त और माँ वैष्णो देवी के रूप में एक छोटी कन्या ने श्रीधर की ओर से इसके लिए इनकार कर दिया, जिसके बाद भैरवनाथ ये अपमान सह नहीं पाए और भैरव ने दिव्य लड़की को पकड़ने की कोशिश की, लेकिन ऐसा करने में विफल रहे और लड़की गायब हो गई। इस घटना के बाद श्रीधर दुखी हो गए और उनमें अपनी मां के दर्शन करने की लालसा थी, जिसके बाद एक रात वैष्णो माता ने श्रीधर के सपने में दर्शन दिए और उन्हें त्रिकुटा पर्वत पर एक गुफा का रास्ता दिखाया, जिसमें उनका प्राचीन मंदिर है। इसको लेकर माता के भक्त श्रीधर ने पवित्र तीर्थ की खोज की और अपना जीवन उनकी सेवा में समर्पित कर दिया, जिसके बाद से ही ये मंदिर दुनिया भर में माता वैष्णो देवी के नाम से जाना जाने लगा। Bureau report, PDN news.